दोस्तों बात करें यहाँ पे तो galaxy S23 की लाइनअप में सबसे हाईलाइटेड जो फोन रहा है वो रखा है S23 ultra। लेकिन एक बात बताई जाए तो S23 ultra premium phone है, लेकिन यहाँ पे जो मोस्ट Underrated फोन रहा ना वो है galaxy का S23 Plus, क्योंकि देखा तो बीच के अंदर आता है, एक स्वीट स्पॉट के अंदर आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही इस फोन के अंदर भी वैसे ही इंप्रूवमेंट्स करे गए, इंक्लूडिंग कैमरा, परफॉर्मेंस, बैटरी वगैरह के अंदर जो S23 ultra में रहते हैं वैसे ही सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी आपको देखने को मिलेगा, सेम प्रोसेसर है और लग रहा है कि S23 Plus यहाँ पे काफी अच्छी चॉइस बना सकता है काफी सारे लोगों के लिए जो मतलब S23 ultra लेने को सोच रहे हैं, लेकिन अगर वो एक फोन के ऊपर भी जाना चाहे तो यहाँ पे काफी अच्छी डील यहाँ पे उन लोगों के लिए बन सकता है। ये चीज है यहाँ पे। अब देखें तो इस फोन के अंदर भी यहाँ पे काफी अच्छी प्रीमियमनेस देखने को मिलती है, जैसे कि फ्रंट एंड बैक में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 देखने को मिलता है, आर्मर्ड एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिलती है और इससे जो फोन का इन हैंड डिजाइन, जो लुक एंड फील होता है वो काफी ज्यादा प्रीमियम हो जाता है। डेफिनेटली ये चीज जब आप फोन को अनबॉक्स कर रहे होंगे ना तभी से आप इस चीज को यहाँ पे फील कर सकते हैं। इसके साथ ही फोन के अंदर जो थिकनेस है वो है 7.6 mm की और 195 ग्राम्स इसका वेट है। और देखा तो फोन पूरा सॉलिड लगता है और ऐसा लगता है कि आपने हाँ हाथ के अंदर कोई प्रीमियम चीज पकड़ी है। लेकिन उसके बाद हम अगर इसके फोन के अंदर बात करें कि अंदर क्या मसाला देखने को मिलता है, उसके अंदर यहाँ पे आपको मिलता है 6.6 इंच का एमोलेड स्क्रीन। ये infinity O dynamic AMOLED display है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ, 48 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज का अडेप्टिव रिफ्रेश रेट के साथ आता है, 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है, 1750 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, HDR को सपोर्ट करता है और डिस्प्ले के अंदर कलर्स काफी अच्छे आपको देखने को मिलते हैं। इसके साथ ही ब्राइटनेस लेवल्स भी आपको वन ऑफ द बेस्ट देखने को मिल रहे हैं जो आप किसी भी फोन के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और डिस्प्ले की ऐसी चीज है कि यहाँ पे आप मान सकते हैं कि आपको मार्केट के अंदर जो बेस्ट पॉसिबल एमोलेड होता है ना वो डिस्प्ले चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है। ये चीज की बहुत जबरदस्त है। इसके साथ ही बात करें तो परफॉर्मेंस में इसमें भी स्नैपड्रैगन फॉर galaxy यूज किया गया है, जो कि है स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 यहाँ पे। और इसकी खास बात यह है कि जो दूसरे स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 वाले फोन्स है ना उनके कंपैरिजन में इसके अंदर आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी सीपीयू और जीपीयू के वाइज। इसी के साथ ही बात किया तो इसके अंदर कूलिंग को भी इंप्रूव किया गया है, साथ ही साथ फोन यहाँ पे गर्म भी नहीं होगा, स्नैपड्रैगन भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है, एक्सिनोस को तो टाटा बाय बाय कर दिया इन्होंने। ऊपर से बात की जाए तो परफॉर्मेंस भी अच्छी है, बैटरी लाइफ भी अच्छी निकालेगा। ये कुछ चीजें यहाँ पे इंप्रूव की गई है फोन के अंदर, जो कि बहुत अच्छी चीज हो जाती है। और देखा तो परफॉर्मेंस का एक्सपीरियंस वैसे ही सिमिलर देखने को मिलेगा जो आप इसके बड़े भाई S23 ultra में ले रहे हैं। तो यार ये एक काफी अच्छी चीज है। इसी के साथ ही बात किया तो फोन के अंदर एट जीबी की L P D R five X RAM है, इसके साथ ही टू फिफ्टी सिक्स जीबी की U F S four point zero storage के साथ आता है, जो कि काफी ज्यादा फास्ट है। और eight gen two U F S four का कॉम्बिनेशन यहाँ पे आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है। और फोन के अंदर आप कोई भी टास्क यहाँ पर करें आपको लैग और हैंग किसी भी टाइप की दिक्कत नहीं आएगी और एक स्मूथ तरीके से चलेगा। फोन के अंदर जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है।
ये एक बात बहुत अच्छी है। और वही बात करेगा इसकी 5G कंपेटिबिलिटीज की, तो यस ये जियो के 5G को यहाँ पे सपोर्ट करता है आउट ऑफ द बॉक्स। इसके साथ ही 5G के अंदर आपको अच्छी स्पीड देखने को मिलेंगी, क्योंकि जो मोडेम यहाँ पे यूज किया गया है वो यहाँ पे काफी एफिशिएंट रहता है, जिसके अंदर आपको एक अच्छी स्पीड, साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो बैटरी बैकअप होता है वो भी यहाँ पे आपको सही देखने को मिले। ये कुछ चीजें होती है जो यहाँ पे इस फोन को काफी ज्यादा सॉलिड बना देती है। लेकिन अब आप लोग बोलोगे कि इसके अंदर जो कैमरा हार्डवेयर है वो बिल्कुल पिछले साल जैसा है, यानी कि 50 एमपी का main camera f one point eight aperture O I S के साथ, फिर यहाँ पे आपको 10 एमपी का 3x टेलीफोटो जूम लेंस है, और फिर यहाँ पर आपको मिलता है 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस। अब बात की जाए तो जो तीनों ही जो कैमराज है ना, यहाँ पे तो हार्डवेयर पहले जैसे लिया गया, लेकिन इंप्रूवमेंट किया गया इसके सॉफ्टवेयर के अंदर। सॉफ्टवेयर प्रोसेसिंग में डेफिनेटली यहाँ पे इंप्रूवमेंट है और उसी चीज को ऑप्टिमाइज किया samsung ने। आप डेफिनेटली फोटोग्राफ के अंदर देख सकते हैं क्वालिटी कितनी अच्छी देखने को मिलती है। इसके साथ ही यहाँ पे पोर्ट्रेट में वीडियो रिकॉर्ड करना है वहां पे
दोस्तों आप ये जो देख रहे हैं वीडियो, ये है galaxy S23 Plus का, और ये जो पूरा वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ना, ये S23 Plus के कैमरे से हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्जैक्टली आपको क्वालिटी कैसी देखने को मिल रही है और एक्जैक्टली नेचुरल लाइटिंग में आपको वीडियो की परफॉर्मेंस कैसी है, क्योंकि इस बार बोला गया S23 Plus के अंदर वीडियो के अंदर काम किया गया है। और
यहाँ तक कि 8K 30 FPS में भी आप जो वीडियो रिकॉर्ड करेंगे ना वो एक यूजेबल वीडियो होगा, साथ ही साथ स्टेबलाइजेशन भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा, यानी कि उसी हार्डवेयर उसी सेंसर का यूज करके आप एक बेटर इमेज क्वालिटी यहाँ पर ले पा रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज है। और अगर इमेजेस की क्वालिटी यहाँ पर अगर आपको अच्छी देखने को मिल रही है, साथ ही साथ वीडियो भी अगर आपको अच्छा देखने को मिल रहा है, ये काफी अच्छी चीज यहाँ पर लगी। ऊपर से HDR में भी अगर वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो वो चीज भी यहाँ पर इस कैमरे के साथ पॉसिबल है। और देखा तो तीनों ही कैमरास का अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन किया है। ये चीजें यहाँ पे इस फोन के कैमरा को काफी सॉलिड यहाँ पे बना देती है। ऊपर से बात किया तो यहाँ पे आपको 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है, जैसे आप सेल्फीज यहाँ पर ले सकते हैं। क्वालिटी यहाँ पे काफी सही है सेल्फीज की भी। और देखा जाए तो ऐसा कहीं भी नहीं लगता कि कहीं भी किसी फ्लैगशिप से नीचे गिर रहा। आपको देखा जाए तो कैमरा वाइज तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस डिलीवर कर रहा है। और देख के अच्छा लगा कि samsung ने देखा तो अपने महंगे अल्ट्रा पर भी काम नहीं किया, S23 Plus जो रहता है ना वहां पर भी उन्होंने ऐसे ही काम करा। इसके साथ ही बात किया तो फोन के अंदर बैटरी पिछली बार से ज्यादा देखने को मिलती है, जो कि है आपकी 47 mAh की। हालांकि एक जो चीज जो मुझे पसंद नहीं आई कि बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं था और फोन जो मैक्सिमम 45 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अगर बॉक्स के अंदर 45 वाट का चार्जर भी मिल जाता तो बहुत अच्छी चीज लगती मेरे को। ऊपर से जो फोन है वो वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग को भी। ऊपर से बात किया तो फोन के अंदर आपको Android 13 out of the box और 4 साल के एंड्रॉइड वर्जन के अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे। ऊपर से जो samsung का वन UI 5.1 है काफी ज्यादा रिफाइंड है, काफी ज्यादा फीचर रिच है और एक्सपीरियंस काफी अच्छा है। यहां तक कि अगर कोई आईफोन से galaxy के ऊपर आना चाहे ना तो इजीली अपना डेटा यहाँ पे ट्रांसफर कर सकता है, वो चीज samsung ने अच्छा करा है। इसके साथ ही samsung ने एक और बात यहाँ पर अच्छी करी है कि फोन के अंदर आपको सारे फीचर्स जैसे नॉक सिक्योरिटी हो गया, डेक्स हो गया, सब बराबर देखने को मिलते हैं और उनका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे काफी अच्छा है। डेफिनेटली वन UI के अंदर तो samsung ने यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पर काम किया है।
ऊपर से बात किया तो फोन जो वहां पे आईपी रेटिंग के साथ आता है, IP68 की काफी सही चीज है। ऊपर से इसके अंदर आपको ब्लूटूथ 5.3 देखने को मिलता है, एनएफसी का सपोर्ट देखने को मिलता है और जो यूएसबी पोर्ट है वो यूएसबी 3.1 के साथ देखने को मिलता है। यानी कि ओवरऑल बात किया तो एक प्रॉपर फ्लैगशिप एक्सपीरियंस देने की यहाँ पर कोशिश की गई और देखा तो एक काफी प्रीमियम हार्डवेयर यहाँ पे samsung ने यहाँ पे डिलीवर किया है। कुल मिला के बात है कि बस बॉक्स के अंदर चार्जर और फास्ट चार्जिंग जैसी चीज मिल जाती तो एक अच्छी चीज रहती, लेकिन हाँ यहाँ पे जो ओवरऑल जो पैकेज जो डिलीवर कर रहे हैं वो काफी अच्छा है। डेफिनेटली जो फोन की कीमत वो थोड़ी सी यहाँ पे हायर साइड में लगती है, डिस्काउंट ऑफर वगैरह लगा के अगर किसी को अगर अच्छी डील मिल जाए यहाँ पे तो डेफिनेटली इस फोन को कंसिडर किया जा सकता है, क्योंकि जो फोन ऐसा है कि अगर आप इसे लेंगे और लंबे समय तक यूज करना चाहे तो वो भी कर पाएंगे और आपको एक कंसिस्टेंट प्रीमियम एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। ये कुछ चीजें होती है यहाँ पे galaxy के S23 Plus के साथ। बाय द वे इसके ऊपर और भी मैं आने वाले समय वीडियोस वगैरह निकालने वाला हूँ, तो आप बता सकते हैं आप इसके अंदर क्या देखना चाहते हैं। और अगर आप लोग को ये वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो प्लीज लाइक करना, शेयर करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो चैनल को अभी तक नहीं किया तो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.